Hello friends, welcome to my channel A1 tasty foods. और आज मैं बनाने जा रही हूँ होममेड मावा। इसे बनाना बहुत ही आसान होता है और इससे आप बहुत तरह की मिठाइयाँ बना सकते हैं। मावा तो मार्केट में आसानी से मिल जाता है, लेकिन कहीं-कहीं पर मावा नहीं मिलता है, तो वो आप घर पे भी इजीली बना सकते हैं। तो चलिए मावा की रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। मावा बनाने के लिए यहाँ मैंने एक कढ़ाई ले ली। कढ़ाई मैंने थोड़ी बड़ी सी रखी हुई है और चारों तरफ इसमें मैं घी लगा रही हूँ ताकि जो दूध है वो कढ़ाई के तले पे लगे ना। और डेढ़ लीटर मैंने यहाँ फुल क्रीम दूध ले लिया है। आप चाहे तो गाय का भी दूध यूज कर सकते हैं और भैंस का भी दूध यूज कर सकते हैं। तो डेढ़ लीटर मैंने दूध ले लिया है और गैस का फ्लेम मैं ऑन कर देती हूँ और इसे एक उबाल आने का वेट कर लेते हैं। और दूध में उबाल आना शुरू हो गया है, देख सकते हैं। और बस इसे कंटिन्यू उबालते रहना है जब तक कि दूध हमारा थोड़ा गाढ़ा ना हो जाए। तो इसे हर दो तीन मिनट के अंदर हम इसी तरह से चलाते रहेंगे। और देख सकते हैं दूध हमारा आधा रह गया है, तो इसे कंटिन्यूसली इसी तरह से चलाते रहेंगे और बीच-बीच में इस तरह से हम दूध के किनारे से खुरचते रहेंगे और दूध को लगातार इस तरह से चलाते रहेंगे। दूध जब आधा से कम हो जाए तो इसे कंटिन्यू चलाते रहना है और बीच-बीच में इस तरह से खुरचते रहेंगे ताकि जो हमारी मलाई कढ़ाई के किनारे पे लग रही है तो उसे भी मिलाते रहेंगे हम दूध में। और बस कंटिन्यू इसी तरह से चलाते रहना है। बीच में हीट ज़्यादा आता है तो इसे कंटिन्यू इसी तरह से चलाते रहेंगे। और दूध हमारा काफ़ी गाढ़ा हो गया है, अभी मुझे और थोड़ा इसे गाढ़ा करना है। और देख सकते हैं दूध में कितना ज़्यादा गाढ़ा हो गया है, तो इसे बिल्कुल छोड़ना नहीं है इस स्टेज पे, इसे कंटिन्यू इसी तरह से चलाते रहना है। और गैस का फ्लेम अभी मैंने मीडियम कर दिया है, तो गैस का फ्लेम अभी मीडियम है और मीडियम फ्लेम पे इसे लगातार चलाते रहना है, छोड़ना नहीं है। और अभी मैंने गैस का फ्लेम बिल्कुल कम कर रखा है ताकि जो हमारा मावा है जले ना। और देखिए मावा हमारा बिल्कुल बनने के स्टेज में रेडी है, तो इसे हम इस तरह से खुरच लेंगे। खुरचते समय हम गैस का जो फ्लेम है बिल्कुल लो रखेंगे। तो लो फ्लेम कर दिया है मैंने और चारों तरफ अच्छे से मैं इसे खुरच लेती हूँ और इस तरह से चला देंगे। और ये देखिए हमारा जो मावा है वो रेडी है। तो थोड़ा सा इस तरह और थोड़ा चला लेंगे हम। गैस मैंने बंद कर दिया है और इसे कंटिन्यूसली इसी तरह से चलाते रहेंगे क्योंकि कढ़ाई हमारी अभी गर्म है, तो इसे गर्म है तो इसे लगातार इसे चलाते रहना है।
लगातार इस तरह से चलाते रहेंगे जब तक कि ये थोड़ा ठंडा ना हो जाए। और ये देखिए ठंडा हो गया है और ये मावा हमारा बिल्कुल रेडी है। देख सकते हैं कितना ज़्यादा सॉफ्ट सा मावा बन के रेडी है। और ये मेरा मावा बन के रेडी है। यहाँ मैंने डेढ़ लीटर दूध लिया था तो लगभग 300 ग्राम के लगभग मेरा मावा बन के रेडी है। और आप इससे बहुत तरह की मिठाइयाँ बना सकते हैं। और आप अभी मार्केट की बजाय घर में भी आसानी से मावा बना सकते हैं और इसे बनाना बहुत इजी है। बस थोड़ा सा दूध का ध्यान रखना होता है और इसे लगातार चलाना पड़ता है। थोड़ा टाइम ज़रूर लगता है, लेकिन घर पे भी आप अच्छे से मावा बना सकते हैं। तो कैसे लगी मेरी आज की ये रेसिपी कमेंट में ज़रूर बताएं और लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.